दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी इस योजना के विषय में, जिसका नाम है परिवार कल्याण योजना। इस योजना के तहत प्रत्येक परिवार के एक सदस्य को नौकरी देना सुनिश्चित किया गया है और इस पर उत्तर प्रदेश सरकार ने काम करना भी स्टार्ट कर दिया है। कल इसका जो अपडेट आया है वो मैं आज आपके बताने वाला हूँ। मैंने इस पर काफ़ी पहले भी वीडियो बनाए थे कि परिवार कल्याण योजना क्या है या फैमिली कार्ड योजना क्या है, फैमिली कार्ड कैसे बनेंगे, वही स्कीम है। लेकिन इस पर कुछ कल एक नया अपडेट आया है, सोचा मैंने आप लोगों को बता दूं क्योंकि ये रोज़गार से जुड़ा हुआ है। आप अगर आपके घर में कोई भी रोज़गार नहीं करता है, आप बेरोज़गार हैं, तो आपके घर में एक लोगों को रोज़गार उत्तर प्रदेश सरकार देने पर कवायद है और उसे पूरी तरीके से संचालित करने के लिए स्कीम बना रही है। तो उसी के जो नया अपडेट आया है वो मैं बताऊंगा। साथ साथ परिवार कल्याण योजना क्या है, परिवार कार्ड क्या है वगैरह फुल डिटेल के साथ बात करेंगे। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल helpinhindi. दोस्तों, helpinhindi चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है अपडेटेड वीडियो पाने के लिए, न्यू इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, तो आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको लगातार अपडेटेड नए नए वीडियोज़ देता रहता हूँ, नए नए इन्फॉर्मेशन, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या आपका प्रदेश सरकार हो, सभी के रिलेटेड मैं देता रहता हूँ। जैसे कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक फेलोशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है, उसके तहत भी प्रत्येक ब्लॉक में एक लोगों को नौकरी मिलनी है, उसमें लगभग चालीस हज़ार रुपये पेमेंट भी रखा गया है। वो क्या है वो भी आप देख सकते हैं, मैंने वीडियो यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये मैंने बना रखा है, आप यहाँ वॉच कर लें। साथ साथ आज का जो टॉपिक है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो स्टार्ट किया गया यूपी Pariwar kalyan Yojana, वो क्या है उसकी फुल डिटेल आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मैं ले चलूँगा सीधा आपको उत्तर प्रदेश सरकार के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल अकाउंट पर। गवर्नमेंट ऑफ यूपी, देखिएगा बीस घंटे पहले ट्वीट किया गया है, परिवार कल्याण योजना से हर परिवार को मिलेगा रोजगार, सरकारी योजनाओं के लाभ के लिए परिवार आईडी जरूरी। तो यहाँ पर देखिए अपडेट कुछ दिया गया, आप इसे पढ़िएगा, मैं आपको पढ़ के भी बताता हूँ। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे देखिएगा सरकारी योजनाओं के लाभ के लिए परिवार आईडी जरूरी है, पूरा डिटेल दिया है। अमर उजाला की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसे प्रकाशित किया गया था। तो ये देखिए, प्रदेश में प्रत्येक परिवार को रोजगार उपलब्ध कराने और सरकारी योजनाओं को आसानी से लाभ दिलाने के लिए परिवार कल्याण योजना के क्रियान्वयन की कवायद तेज हो गई है। योजना के तहत प्रत्येक परिवार की आईडी पहचान पत्र बनाई जाएगी। भविष्य में सरकारी योजनाओं व सुविधाओं का लाभ लेने और प्रमाण पत्र बनवाने में यह आईडी जरूरी होगी। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने शनिवार को योजना को लेकर दिशा निर्देश जारी किए। परिवार की पहचान पत्र के डाटा के आधार पर रोजगार के वंचित परिवारों को चिन्हित कर उन्हें प्राथमिकता के आधार पर रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जाएंगे। जिन परिवारों के राशन कार्ड बने हैं उनकी राशन कार्ड संख्या ही परिवार कार्ड आईडी होगी।
तो दोस्तों यहाँ से एक अपडेट ये पता चलता है, जो आपका राशन कार्ड बना है वही परिवार कार्ड आईडी होगी। यहाँ पर कोई नया परिवार कार्ड आईडी नहीं दिया जाएगा, राशन कार्ड नंबर को ही परिवार कार्ड आईडी यहाँ पर बोला जाएगा। जो परिवार राशन कार्ड के पहचान पात्र नहीं है उन्हें ऑनलाइन पोर्टल से निःशुल्क परिवार आईडी उपलब्ध कराई जाएगी। योजना के लिए सभी विभागों को एक एक नोडल अधिकारी नियुक्त करना होगा। योजना के क्रियान्वयन में विभिन्न विभागों का डाटा परिवार ऑनलाइन पोर्टल से जोड़ा जाएगा। इसकी विभिन्न सरकारी योजनाओं में आवेदन करते समय वंचित अभिलेखों को स्कैन कर अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी। योजना के लागू होने से जाति निवास सहित अन्य प्रमाण पत्र आसानी से बन सकेंगे। adhar card का होगा सत्यापन। तो इसमें दोस्तों जो आपका राशन कार्ड है वही परिवार कार्ड आईडी होगा, उसी से लोगों को जोड़ा जाएगा। हालांकि जिनके राशन कार्ड नहीं बने हैं तो उनको परिवार कार्ड आईडी उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये पूरा अपडेट था, तो आप भी बिल्कुल रेडी रहिएगा, जल्द ही इस पर कोई अपडेट और आएगा। और डिटेल अगर आपको जाननी है परिवार कार्ड आईडी क्या है वगैरह, तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सारा डिटेल बता रखा है बहुत ही आसान भाषा में, तो आप एक बार लिंक डिस्क्रिप्शन में आप सारा डिटेल पढ़ लें। और परिवार कार्ड योजना या जो कल्याण Pariwar kalyan Yojana चल रही है क्या है पूरी डिटेल और आप समझ सकते हैं। छोटा सा अपडेट था, मैंने सोचा आप लोगों में ज़रूर दूंगा, जिससे आप लोग अपडेटेड रहें और अगर आपको मौका मिलता है तो आप नौकरी ज़रूर करें। वीडियो कैसा लगा, जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.